So hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आपको साल 2021 का क्वेश्चन पेपर दिखाने वाली हूँ जो कि पटना यूनिवर्सिटी का है, ठीक है। और ये B B A C C one zero two business mathematics and statistic का पेपर है, जिसको कंप्लीट करने के लिए आपको टोटल तीन घंटे का टाइम मिल जाता है। और इसका जो फुल मार्क्स है वो है सेवेंटी मार्क्स, थर्टी का आपका प्रैक्टिकल होता है और हंड्रेड में जो है आपका रिजल्ट निकल करके आता है। तो जल्दी से हम सारे क्वेश्चंस को देख लेते हैं। अगर आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए होगा तो आप लोग वीडियो को पॉज कर लेना, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है ये है पार्ट नंबर ए, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन जो है एक मार्क्स का है, इसी तरीके से पांच क्वेश्चंस दिए गए हैं तो पांच मार्क्स का ये पूरा सेक्शन नंबर ए है। तो सारे क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा और ऑप्शंस को भी ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये पेज नंबर टू है। ये सारे क्वेश्चंस आपके भी एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, तो इसलिए आपका प्रिपरेशन होना बेहद इंपॉर्टेंट। अब हम बात करेंगे पार्ट नंबर बी के बारे में, जो कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको answer any four questions of the following करना है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू आप लोग देख सकते हो। फिर ये जो है ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसमें आपको मैट्रिक्स है दिया हुआ। फिर आपको ये सॉल्व करना है अर्थमेटिक मीन, फिर क्वालिटी है, परसेंटाइल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिर बात आता है सेक्शन नंबर सी के बारे में। तो ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। ये जो एक क्वेश्चन जो है दस मार्क्स का है और जहाँ पे चार क्वेश्चंस ही आपको अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। सारे क्वेश्चंस को आप लोग बहुत ही ध्यान से देखिएगा। फिर ये जो है ये क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, this one is thirteen and that's it. So students, I really hope कि आपने सारे क्वेश्चंस को देख लिया है, अब आप अच्छे तरीके से सॉल्व कर लोगे और उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर।